Hello student, welcome back to my channel Commercelady. I am Jayshree Yadav. So बच्चे, आज के क्लास में हम क्वेश्चन नंबर 42 करने वाले हैं। So let's start the video. Given below is the receipt and payment account of Old Men Association Club for the year end 31st March 3 2017. So ये हमें receipt and payment side given है। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन देख लो, हमें बोला क्या हुआ है। There are 500 members each paying an annual subscription. So यहाँ पे एनुअल सब्सक्रिप्शन है हमारा 50 रुपीज़ का। सो, <clears throat> क्या करेंगे हम, 500 को मल्टीप्लाई कर दीजिए आप 50 से, तो ये हमारा टोटल सब्सक्रिप्शन कितना आ जाएगा, 25,000, जो कि हमें करंट ईयर में रिसीव होना चाहिए। ठीक है, and 500 is still in arrear, और 500 अभी भी एरियर है, देखो is still in arrear for 15-16। ठीक है, इस बात पे बिल्कुल ध्यान देना बच्चे। आगे देखो इसका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे। Then thousand for salary is outstanding, हज़ार रुपये सैलरी आउटस्टैंडिंग है। बिल्डिंग हमारी 50,000 की है जिसपे हमें डेप्रिसिएशन चार्ज करना है। Interest on investment is accrued for 5 months, मतलब 5 मंथ्स का हमें एक्रूड इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करना है। सो देखो क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले हम बैलेंस शीट बनाने से। सो क्वेश्चन नंबर 42। ठीक है, सबसे पहले हम बैलेंस शीट बनाएंगे। हमारी किस ईयर की बैलेंस शीट हमें प्रिपेयर करनी है अभी, 2016, मतलब 15-16 की। ठीक है, सो आप यहाँ पे लिख लेना। अब देखो इस साइड हमारा क्या आएगा, सबसे पहले cash in hand. So question में हमें कितना कैश इन हैंड गिवन है भाई, बीडी 1025, क्लियर। उसके बाद हमें सब्सक्रिप्शन देखो कितना है हमारा, 15-16 में सब्सक्रिप्शन हमारा 400 है एंड बोला है कि 500 is still in arrear for 15-16। ठीक है, सो टोटल हमारा आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन कितना हो गया, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन ठीक है 400 जो अभी हमें मिल गया है और 500 जो अभी तक भी हमारा आउटस्टैंडिंग है, टिल करंट ईयर भी अभी भी हमें नहीं रिसीव हुआ। सो ये टोटल कितना है हमारा 900, क्लियर। एंड उसके बाद बिल्डिंग हमें गिवन है 50,000 का। ठीक है, अब इसका आप टोटल कर लीजिए तो ये हमारा कितना आ जाएगा भाई, Fifty one thousand nine hundred twenty five and capital fund हमारा कितना आ जाएगा? Fifty one thousand nine hundred twenty five. ठीक है, अब नेक्स्ट हमें क्या प्रिपेयर करना है? Income and expenditure account. So वो प्रिपेयर कर लेते हैं हम। इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट आप पूरा लिखना बच्चे पेपर में। सो इनकम साइड देखो क्या क्या चीज़ें हमारी आएगी इनकम साइड में। सबसे पहले हम सब्सक्रिप्शन का पॉइंट करते हैं। सो बाय सब्सक्रिप्शन, सो कितना हमें सब्सक्रिप्शन रिसीव होना था? 500 hundred into fifty, right. Total subscription हमारा 25,000 जो कि हमें रिसीव होना था, लेकिन करंट ईयर का सब्सक्रिप्शन इन्होंने कितना गिवन है? Twenty thousand five hundred, twenty thousand five hundred. तो जितना इसका डिफरेंस आ रहा है वो हमारा क्या हो जाएगा? आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन जो कि हम ऐड कर देंगे। सो, कितना आ जाएगा? Four thousand five hundred. Clear. अब नेक्स्ट देखो और हमें क्या गिवन है? डोनेशन गिवन है, proceeds from entertainment, sale of newspaper. ठीक है, सो हम यहाँ पे करेंगे भाई सबसे पहले बाय डोनेशन। डोनेशन हमें कितना गिवन है? Ninety five hundred. Then उसके बाद प्रोसीड फ्रॉम एंटरटेनमेंट, ये हमें कितना गिवन है? Five thousand four hundred. And sale of newspaper, ठीक है, कितना गिवन है हमें? Sale of newspaper four fifty. अब देखो हमें एक इंफॉर्मेशन गिवन थी इंटरेस्ट की, ठीक है, interest on investment five months का हमें कैलकुलेट करना है accrued interest. So by accrued interest on investment. So देखो बच्चे, इन्वेस्टमेंट हमें क्वेश्चन में कितना गिवन है? ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेल्व परसेंट के लिए। So twenty thousand into twelve percent आप करोगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा? ट्वेल्व टू ज़ा twenty four, so twenty four hundred आ गया। अब क्वेश्चन में हमें फाइव मंथ्स का कैलकुलेट करने के लिए बोला है। So five divided by twelve आप करोगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा? Thousand rupees. Clear. अब नेक्स्ट देखो हम एक्सपेंडिचर साइड आ जाते हैं।
So expenditure में सबसे पहले हमें क्या बोला हुआ है, सैलरी 5500 एंड पीछे एडिशनल इंफॉर्मेशन गिवन है 1000 is outstanding. सो यहाँ पे हम to salary 5500 plus outstanding salary 1000, कितना आ गया टोटल 6500। Then general expenses हमें 800 के गिवन है, so to general expenses 800, to entertainment expenses 3500 के गिवन है हमें, ठीक है। Then newspaper municipal tax हमें गिवन है, so to newspaper 1500, to municipal tax कितना गिवन है हमें 500 का, क्लियर। Then next देखो चैरिटी गिवन है 3500, इन्वेस्टमेंट हम बैलेंस शीट में लिखेंगे, इधर नहीं लिखेंगे। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस गिवन है हमें, तो ये दोनों चीज़ें भी हम नोट कर देंगे। To charity 3500, to electricity कितना आ जाएगा ये हमारा 1400, ठीक है। अब हमें क्वेश्चन में बिल्डिंग गिवन है 50,000 का, उस पर हमें डेप्रिसिएशन चार्ज करना है 5%, so to depreciation on building, simple 50,000 का 5% कर दीजिए, कितना आ जाएगा 2500, क्लियर। अब यहाँ का टोटल कर लेते हैं हम, ये कितना आ रहा है हमारा 41,350, जिसमें से आप ये सारी चीज़ें लेस कर दोगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा to surplus 21,150, ठीक। अब देखो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, लास्ट फाइनल, अ, बैलेंस शीट बना लेते हैं हमारी। अब बैलेंस शीट में सबसे पहले हम यहाँ पे कैश लिखेंगे। सो कैश हमें क्वेश्चन में कितना गिवन है 1175। उसके बाद आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, अब इस पॉइंट में देखो बच्चे, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन करंट ईयर का तो हमारा कितना है 4500 प्लस हमें इंफॉर्मेशन में क्या बोला है, 500 is still in arrear for 15-16, right. अभी तक हम क्या करते थे भाई, इनका जो डिफरेंस आ रहा है उसे हम यहाँ पे लिखते थे, लेकिन यहाँ पे हमें फाइव फाइव हंड्रेड के बारे में बोला अभी भी ये एरियर है, मतलब अभी भी हमें ये रिसीव नहीं हुआ है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 500 को ही ऐड करेंगे। सो ये हमारा कितना आ जाएगा 5000। देन उसके बाद हमें इन्वेस्टमेंट क्वेश्चन में गिवन है 12% इन्वेस्टमेंट 20,000, सो इस पे हमारा एक्रूड इंटरेस्ट है, ठीक है, कितने का हमने कैलकुलेट किया था, 1000 का। हमें बिल्डिंग गिवन है 50,000, जिस पे हमने डेप्रिसिएशन लगाया था तो उसे लेस कर लो 2500, सो ये कितना आ गया 47,500। टोटल कर लो इसका seven lakh forty six sorry seventy four thousand six hundred seventy five, ठीक है। अब हम लाइबिलिटी साइड आ जाते हैं। सो लाइबिलिटी साइड में सबसे पहले तो हमारा एडवांस सब्सक्रिप्शन जो कि है 600 का, सो एडवांस सब्सक्रिप्शन कितना है हमारा 600, क्लियर। अब आउटस्टैंडिंग सैलरी जो कि हमारी थी 1000, ठीक है। जब आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हो तो इसी में से देखा करो कि हमें बैलेंस शीट में क्या-क्या चीज़ें डालनी हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा कैपिटल फंड, और हमें कुछ नहीं गिवन भाई, तो कैपिटल फंड हमारा कितना था 51,925, जिसमें हम ऐड कर लेंगे हमारा सरप्लस दैट इज 21,150। सो ये टोटल हमारा कितना आ गया 73,075, ठीक है। सो अब इसका आप टोटल कर लो 74,675। आई होप बच्चों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.